नमो नारायण मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि D नाम के जातक एवं M नाम के जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों का वैवाहिक जीवन, इन दोनों का दाम्पत्य जीवन कैसा होगा। मित्रों, यदि आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा, क्योंकि यह वीडियो D नाम के जातक एवं M नाम के जातक के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण एवं उपयोगी है। तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुने। मित्रों, यदि आप अपने जन्म कुंडली, हस्तरेखा या अपने जीवन के बारे में कोई भी बातें अगर आप जानना चाहते हो तो अभी आपके सामने डिस्प्ले पर या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा WhatsApp number है, जिस नंबर पे यदि आप मुझे व्हाट्सएप करते हो तो आपकी बात मेरे से हो जाएगी। तो कुछ भी जानने के लिए मैसेज अवश्य करें। मित्रों, अब आगे हम लोग बात करने वाले हैं कि D नाम के जातक एवं M नाम के जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों का संबंध कैसा होगा। मित्रों, D नाम के जातक जल तत्व वाले होते हैं, लेकिन यदि M नाम के लोगों की बात करें तो इस नाम के जातक अग्नि तत्व वाले होते हैं। मित्रों, इस नाम के लोगों के बीच में विरोधाभास लगभग हमेशा होता है। इस नाम के दोनों जातक कभी भी अपने दाम्पत्य जीवन में एक दूसरे की बातों से सहमत नहीं होते हैं। इस नाम के दोनों जातक हमेशा अपने दाम्पत्य जीवन में एक दूसरे के विरोधी होते हैं। मित्रों, इस नाम के दोनों लोगों का व्यक्तित्व एकदम अलग होता है। मित्रों, D नाम के जातक हमेशा अपने जीवन में बहुत ज़्यादा ईमानदार एवं वफादार होते हैं। इस नाम के जातक कभी भी अपने वैवाहिक जीवन में अपने जीवन साथी को धोखा देने का प्रयास नहीं करते हैं। लेकिन यदि M नाम के लोगों की बात करें तो इस नाम के लोगों का व्यक्तित्व बहुत ज़्यादा अलग होता है।
मित्रों, इस नाम के लोगों के भीतर नेतृत्व करने की क्षमता बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन यदि D नाम के लोगों की बात करें तो इस नाम के जातक बहुत ज़्यादा विश्वासी होते हैं। इस नाम के जातक किसी भी इंसान पर बहुत जल्द भरोसा करते हैं एवं इसके अलावा इस नाम के जातक अपने जीवन में हमेशा सम्मान के भूखे होते हैं। मित्रों, इस नाम के दोनों जातक यदि अपने दाम्पत्य जीवन में एक दूसरे की भावना का सम्मान करते हैं तो इन दोनों का वैवाहिक जीवन बहुत ज़्यादा शानदार होगा। मित्रों, इस नाम के दोनों लोगों को अपने दाम्पत्य जीवन में बहुत ज़्यादा निष्ठावान बनना चाहिए। मित्रों, D नाम के जातक एवं M नाम के जातक, इस नाम के लोगों के गुण एवं अवगुण को मिलाकर यदि इनके वैवाहिक जीवन, इनके दाम्पत्य जीवन की बात करें तो इन दोनों का संबंध सामान्य रहेगा। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दे एवं इस वीडियो के नीचे हरे हरे महादेव कमेंट कर दे एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दे। धन्यवाद। जय सिया राम। राधे राधे।